Hello and welcome friends, स्वागत है आप सभी का YouTube channel M E H two point zero पे। और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप किसी भी क्रेडिट या debit card को चेक कर सकते हैं कि वो जो क्रेडिट या debit card का नंबर दिया गया है वो फेक है या नहीं है। इवन आपने ऑनलाइन पेमेंट गेटवे वेबसाइट पे कई बार देखा होगा कि अगर आप फेक नंबर वहां पे डाल रहे हैं तो वो ऑटोमेटिकली detect कर लेते हैं। तो वास्तव में वो जो साइट है किस तरह से detect कर लेती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या होता है, आप खुद कैसे पता लगा सकते हैं कि कोई भी जो credit card है वो फेक है या रियल है, ये सारी चीज़ों पे आज हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आएगा। इन सभी के साथ जो लोग cybersecurity में अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं उन लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप लोगों के लिए लेकर आए हैं हम सी ई एच वर्जन 11 यानी certified ethical hacking course from E C council. तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं सी एच वर्जन 11 करने के लिए वो प्लीज़ हमसे कांटेक्ट करें, क्योंकि
credit card number वास्तव में किस तरह से बनाए जाते हैं, किस तरह से इन्हें आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं कि ये जो कार्ड नंबर है वो वैलिड है या नहीं। इन सब के अलावा जो लोग कभी भी credit card जैसे स्कैम का शिकार हुए हैं उन लोगों के लिए भी ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। तो दोस्तों ये वीडियो देखकर आपकी समझ में आ जाएगा कि जितने भी credit card या debit card numbers हैं वो किस एल्गोरिथम पे काम करते हैं, कौन सा फॉर्मूला है जिसकी मदद से आ, वो काम कर रहे हैं। तो बहुत कुछ आपको जानने का मिलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा एक algorithms के बारे में, लोहान algorithms. दोस्तों लोहान algorithms की अगर हम बात करें तो ये एक फार्मूला है, चेकसम फार्मूला, मोड 10 एल्गोरिथम के नाम से भी हम इसे जान सकते हैं। इस एल्गोरिथम का इम्प्लीमेंट किया था साइंटिस्ट हैंस पीटर लोहान ने। तो साइंटिस्ट हैंस पीटर जो लोहान थे उन्होंने इस एल्गोरिथम थी इसका इम्प्लीमेंटेशन किया था और एक फार्मूला उन्होंने बनाया था जिसकी मदद से आप चेक कर सकते थे लोगों की आइडेंटिटी थी तो उसे आप चेक कर सकते थे। गवर्नमेंट एजेंसीज में जो लोगों की आइडेंटिटी है उन नंबर्स को आप चेक कर सकते थे। वास्तव में इसे वैलिडेट करने के लिए बनाया गया था आइडेंटिफिकेशन नंबर्स को, जो कि आपके क्रेडिट कार्ड्स के अंदर होते हैं, डेबिट कार्ड्स के अंदर होते हैं या आइडेंटिटी कार्ड्स के अंदर होते हैं, उस चीज़ के लिए। तो मेनली जो इस algorithms को बनाने का मेनली जो रीज़न था वो था कि जो कार्ड पे एरर्स हो जाती हैं, मिसमैच हो जाता है, मिसटाइप हो जाता है, उनसे बचने के लिए इस एल्गोरिथम का डिज़ाइन किया गया था। बट वास्तव में आप सभी जानते हैं कि बहुत सारे हैकर्स या बहुत सारे ऐसे पर्सनस हैं जो राइट चीज़ों का भी गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो आज की डेट में ऐसा करने लगे हैं, बहुत सारे लोग कार्डिंग जैसी चीज़ों में इसका इस्तेमाल करते हैं। तो अभी तक बहुत सारे लोग मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आते हैं जो कहते हैं कि भाई कार्डिंग के बारे में बताओ वगैरह वगैरह, बट इवन शायद वो अभी नहीं जानते होंगे कि जो कार्ड पे नंबर्स लिखे होते हैं उनका मतलब क्या होता है, उनकी जो डिजिट्स हैं वो किस लिए लिखी जाती हैं, किस तरह से बनाई जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें आज आपको इस वीडियो में क्लियर होने वाली हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि लोहान को जो लोहान एल्गोरिदम है उसे हम एक credit card number पे इंप्लीमेंट करके देखते हैं और उससे हम ये पता लगाएंगे कि वो वैलिड है या नहीं। तो सबसे पहले देखिए ये कार्ड का नंबर है, जहां मैंने एक कार्ड का नंबर अप्लाई किया है जो कि credit card का नंबर है और चार अलग अलग पार्ट्स में ये डिवाइडेड है। आप यहाँ देख सकते हैं देर आर फोर पार्ट्स जिनमें ये डिवाइडेड है। तो हम इसे लोहान एल्गोरिदम से कैसे चेक करेंगे कि ये नंबर वैलिड है या नहीं है। तो दोस्तों एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग आप देखिए टू से इसे मल्टीप्लाई करना है और सेकंड जो नंबर है उसे छोड़ देना है। तो मान लीजिए यहाँ पे हमने जो मल्टीप्लाई किया है फोर को किया है, एट जो है उसे छोड़ दिया है। ऐसे ही फिर हमने एट को मल्टीप्लाई किया है और जो सेवन है उसे छोड़ दिया है। तो एक नंबर को मल्टीप्लाई करना है, एक को छोड़ देना है। जैसे ही आप मल्टीप्लाई करेंगे आपके सामने ये रिजल्ट्स आ जाएंगे एट, सिक्सटीन, फोर्टीन, एट। तो एक नंबर को छोड़ना है, एक को मल्टीप्लाई करना है। Okay, the next step is जो नंबर रह गए हैं अब उन्हें यहाँ पे लिख देना है। तो जैसे कि अगर आप देखेंगे हमने एक नंबर छोड़ दिया था वो यहाँ पे आ गया है, सेवन नंबर छोड़ दिया था वो यहाँ पे आ गया। तो वो नंबर आपको इस तरह से यहाँ पे लिख देने हैं रेस्ट डिजिट्स को। तो ये आपका आंसर था और ये रेस्ट डिजिट्स थी। उसके बाद आप देखेंगे कि अब इसे जो नंबर्स हैं उन सबको सीधे सीधे लिख देना है, प्लस कर देना है। तो आप देखिए एट हमने पूरा लिख दिया, फिर दोबारा से एट आया है, ये वाला एट हो गया यहाँ पे और ये वाला एट हो गया। उसके बाद सिक्सटीन को आप कैसे लिखेंगे, वन प्लस सिक्स। तो पहले मैंने वन लिख दिया, उसके बाद लिख दिया सिक्स और फिर लास्ट में रह गया सेवन। तो इस तरह से ये जितने भी नंबर्स हैं इन्हें कर देना है सम। सम करने के बाद add all numbers write ten, अगर टेन आ रहा है तो वन प्लस जीरो आपको लिखना है। तो सारे नंबर्स आप लिख दीजिए। लिखने के बाद इनका करना है आपको टोटल। तो जब हमने टोटल किया तो इसका टोटल आया एटी। तो दोस्तों कोई भी कार्ड का नंबर इस फॉर्मूले से अगर टोटल उसका डिवाइड हो जाता है टेन से तो समझ लीजिए वो एक वैलिड कार्ड नंबर है। ये एक पहला तरीका था कि वैलिड कार्ड को हम कैसे चेक करेंगे। चलिए हम देखते हैं लास्ट की जो डिजिट है उसके अकॉर्डिंग कैसे लगाते हैं। तो लास्ट डिजिट जो होती है कार्ड के अंदर उसे बोला जाता है चेकसम डिजिट। और चेकसम डिजिट के से हम कैसे पता लगा सकते हैं, ये भी एक एग्जाम्पल के जरिए मैंने बताने की कोशिश की है। मान लीजिए हमारे पास एक कार्ड का नंबर है ये, अब हम इसे चेक करेंगे। तो हमने लास्ट की जो इसकी डिजिट है, जैसे कि मैंने आपको बताया चेकसम डिजिट होती है, तो आपको लास्ट की डिजिट पे फोकस करना है। अब क्या करना है, जो रेस्ट रह गया है हमारे पास जितना भी है इसे हम यहाँ से लिख लेंगे अलग से। और लिखने के बाद आपको क्या करना है, आप पढ़ सकते हैं डबल एवरी अदर डिजिट, जो भी सेकंड जो डिजिट है उसे डबल कर देना है, मतलब टू से मल्टीप्लाई कर देना है। तो अब अगर हम यहाँ देखें तो हर सेकंड डिजिट को करना है, हमने पहली डिजिट को कर लिया, दूसरी डिजिट को लीव कर दिया यहाँ पे, फिर हमने उससे नेक्स्ट डिजिट को कर लिया, फिर उससे अगली डिजिट को छोड़ दिया। इस तरह से हमने जो यहाँ पे किया है तो हमारे पास ये जो संख्या है वो आ जाएगी, मतलब एक डिजिट को छोड़कर एक अगली डिजिट को आपको क्या कर देना है, डबल यानी कि टू से मल्टीप्लाई कर देना है।
ओके, उसके बाद अगर जैसे आपके पास टेन आता है तो आप समझ ही गए हैं, वन प्लस जीरो आपको लिखना है, तो ऐड कर देना है, जो हमारे पास रिजल्ट आया था उसे कर देना है ऐड, और ये रिजल्ट आ गया थर्टी थ्री। जो आपके पास रिजल्ट आया है उसे नौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, और मल्टीप्लाई करने के बाद अगर लास्ट की जो डिजिट है, लास्ट डिजिट सेवन आती है, तो समझ लीजिए ये एक वैलिड चेकसम कार्ड नंबर है और वैलिड डिजिट है। तो दो अलग अलग फॉर्मूले मैंने आपको बताए जिसकी मदद से आप चेक कर सकते हैं कि कोई भी कार्ड नंबर वैलिड है या नहीं है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोग एटीएम कार्ड स्कैम्स का शिकार हुए हैं। अगर हुए हैं या होते हैं या कभी हो चुके हैं तो आपके पास लीगल एक्शंस भी हैं। दोस्तों अगर लीगल एक्शंस की मैं बात करूं तो हमारे भारतीय संविधान में आईपीसी की धारा के अंदर ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। आईपीसी के सेक्शन नंबर 468, 4 471 में ये बात क्लियर है कि अगर आपके कार्ड के साथ कोई छेड़खानी करता है, उससे कोई परचेजिंग करता है, तो आप उनके खिलाफ एफआईआर कर सकते हैं। उनमें जो आईपीसी सेक्शन लगेगा वो 468, 471 के तहत होगा। और एक आम नागरिक बैंक के जरिए भी शिकायत कर सकता है। और लेकिन आपको मैं बता दूं, आपके पास कुछ एविडेंसेस होने चाहिए, जो आपकी शॉपिंग वगैरह, जो आपके कार्ड का मिसयूज हुआ है उसका आपके पास पूरा रिकॉर्ड होना चाहिए और बैंक भी उसमें हेल्प करती है। सेकेंडली, अगर आपका कार्ड चोरी हो गया है, गुम हो गया है और आप उसे ब्लॉक करना चाहते हैं तो अभी बहुत सारी बैंक्स ने ऐसी सुविधाएं दी हैं कि आप उसे ब्लॉक कर सकते हैं। एस किसी भी बैंक का कार्ड है, जैसे कि एसबीआई के लिए आप देख सकते हैं ब्लॉक स्पेस जो आपके लास्ट फोर डिजिट हैं कार्ड की वो five six seven seven six seven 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 six seven six पे भेज देनी है। अगर आपका आईसीआई का है तो आप आईसीआई की ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, उसमें ब्लॉक और अनब्लॉक के ऑप्शंस होते हैं। दो ऐप जो होती है उसके अंदर ये फीचर होता है। एंड अगर आप एक्सिस बैंक का इस्तेमाल करते हैं तो आपको सीधा एसएमएस कर देना है ब्लॉक कार्ड करके five six seven six seven eight two पे, या फिर नीचे जो नंबर दिया गया है इस तरह के नंबर पे आप एसएमएस करके, हर किसी बैंक का होता है, ये आपको इंटरनेट से आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का।